अपने इतिहास, वर्तमान और भविष्य को जानना मानव जाति के लिए हमेशा से ही एक रोचक और एक जिज्ञासा भरा विषय रहा है। यही जिज्ञासा है जो हमसे नए शोध और नए अध्ययन करवाती है और इसी जिज्ञासा का परिणाम है कि हाल ही में मानव जाति के विकास को लेकर कुछ नए तथ्य सामने आए हैं। आज इस वीडियो में हम इन्हीं तथ्यों को समझने की कोशिश करेंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि असल में अतीत में मानव जाति का विकास किस तरह से हुआ। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर को देखेंगे, इसके बाद हालिया खोज क्या है, नए अध्ययन क्या है, नए शोध क्या है, इस पर बात करेंगे। इसके बाद इस नई खोज का महत्व क्या है, ये खोज किस लिहाज से हमारे इतिहास के देखने को नज़रिए को बदलती है, उस पर भी बात करेंगे। साथ ही स्टेर्कफोर्टेन गुफा क्या है, यानी ये जो नई खोज है वो इस गुफा में ही की गई है, इस गुफा के महत्व को भी समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही ऑस्ट्रेलोपिथेकस कौन थे, क्योंकि इससे संबंधित भी बात की जा रही है, तो इस पूरी इस पूरी प्रजाति को भी समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही मानव विकास की प्रक्रिया पर भी संक्षिप्त तौर पर बातचीत करेंगे आज की इस पूरी वीडियो में। अंत में एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। प्रश्न प्रीलिम्स के स्तर का है और आप वीडियो में दिए गए तथ्यों के आधार पर प्रश्न को हल करने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक से संबंधित है और आप इसे विश्व इतिहास और मानवीय भूगोल जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की खबर देख लेते हैं, आज की न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो खबर है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। खबर है are humans older than we thought, explaining the study of the skeletal remains from the South Africa. यानी वीडियो में बताया गया है, पूरी न्यूज़ में बताया गया है कि अब तक मानव जाति के इतिहास को लेकर हम जो सोचते आ रहे थे, क्या मानव उससे भी ज़्यादा पुराने हैं, इसको लेकर इस पूरी खबर में विश्लेषण किया गया है। साउथ अफ्रीका में जो नया अध्ययन किया गया है, जो नए निष्कर्ष सामने आए हैं, उसको लेकर इस खबर में बात की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं कि ये पूरी नई खोज है क्या आखिर। तो इस नई खोज के मुताबिक हाल ही में साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका के जोहानसबर्ग में, जोहानसबर्ग के पास ही, जोहानसबर्ग शहर के पास ही गुफा है। गुफा का नाम है स्टेर्कफोर्टेन गुफा। इस गुफा के में एक शोध किया गया और इस शोध से पता चला कि इस गुफा के जो भी जीवाश्म है, इस गुफा में ऑस्ट्रेलोपिथेकस से संबंधित जो भी जीवाश्म मौजूद हैं वो तकरीबन 3.4 से 3.7 मिलियन वर्ष पुराने हैं। इस तरह से यहाँ मौजूद सभी जीवाश्म ऑस्ट्रेलोपिथेकस युग की शुरुआत से संबंधित हैं, जबकि इससे पहले यह माना जाता था कि इस गुफा में जो भी जीवाश्म मौजूद हैं वो ऑस्ट्रेलोपिथेकस युग के अंत से संबंधित हैं। यानी अब ये स्पष्ट हो गया है कि सभी जीवाश्म इस युग की शुरुआत के हैं, ना कि इस युग के अंत के।
चलिए, ये तो हुई इस पूरी पूरे शोध में क्या बात की गई है, नई खोज क्या है। अब इस खोज का महत्व क्या है, किस लिहाज से इस खोज को हम महत्वपूर्ण मान सकते हैं। तो पहले की धारणा ये मानी जाती थी, इस पूरी खोज से पहले अक्सर ये माना जाता था कि पूर्वी अफ्रीका वह संभावित स्थान है जहाँ पर प्रारंभिक होमिनिड्स होमोजीन्स में परिवर्तित हुए थे, यानी जहाँ पर प्रारंभिक विकास एक मानव विकास का एक प्रारंभिक महत्वपूर्ण चरण देखा गया था। यानी इस संबंध में एक उदाहरण भी दिया जाता है। उदाहरण है लूसी नामक एक जीवाश्म खोज का, जो कि तकरीबन तीन दशमलव दो मिलियन वर्ष पुराना है और ये मुख्य तौर पर ऑस्ट्रेलोपिथेकस के एफ्रेंसिस प्रजाति से संबंधित है। लेकिन अब जो ये नई खोज सामने आई है, इस खोज से पता चला है ये जो स्टेर्क फोंटेन गुफा से प्राप्त जो जीवाश्म है ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकैनस के, वो जीवाश्म तकरीबन तीन दशमलव चार से तीन दशमलव सात मिलियन वर्ष पुराने हैं और पूर्वी अफ्रीका में जो जीवाश्म पाए गए हैं, यानी ये जो लूसी नामक जो जीवाश्म है, इस जीवाश्म से भी पुराने हैं। यानी पहले ये माना जाता था कि जो जो पूर्वी अफ्रीका के जीवाश्म हैं, पूर्वी अफ्रीका में एस्ट्रोलोपिथेकस के जो जीवाश्म हैं वो दक्षिणी अफ्रीका से भी पुराने हैं, यानी उसके डिसेंडेंट्स माना जाता था। लेकिन अब ये बात स्पष्ट हो गई है कि जो दक्षिण अफ्रीकी एस्ट्रोलोपिथेकस का जो जीवाश्म है वो पूर्वी अफ्रीकी एस्ट्रोलोपिथेकस के वंशज नहीं है, उसके डिसेंडेंट्स नहीं है, बल्कि वास्तव में उसके समकालीन है, उसके कॉन्टेम्प्ररी है, यानी दोनों एक साथ एक ही अवधि में मौजूद थे। इस तरह से दक्षिण अफ्रीकी और पूर्वी अफ्रीकी एस्ट्रोलोपिथेकस ने संयुक्त तौर पर आधुनिक मानव के पूर्वज की भूमिका अदा की। यानी पहले ये माना जाता था कि जो, जो पूर्वी अफ्रीका के एस्ट्रोलोपिथेकस के जीवाश्म हैं, वहाँ पर जो एस्ट्रोलोपिथेकस मौजूद थे वो मानव इतिहास के असल असल पूर्वज थे, असल हमारे असल पूर्वज थे। लेकिन अब इस नए खोज से, इस नई खोज से ये पता चला है कि जो दक्षिण अफ्रीका के एस्ट्रोलोपिथेकस के जीवाश्म थे वो पुराने नहीं हैं, बल्कि दोनों समकालीन हैं और दोनों संयुक्त, दोनों को संयुक्त तौर पर हमारा पूर्वज माना जा सकता है। तो इस इस लिहाज से इस पूरी खबर को, इस पूरे अध्ययन को, इस शोध को काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। चलिए, अब तो ये तो हुई कि हमारी नई खोज क्या है, उस खोज के महत्व क्या है। आप जान लेते हैं कि इस गुफा के बारे में हम हम क्या कह सकते हैं, यानी स्टेरकोफोंटेन गुफा असल में है क्या। तो दक्षिण अफ्रीका में एक शहर है जोहानसबर्ग। इस शहर से तकरीबन 40 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में एक जगह है। इस जगह को क्रैडल ऑफ human काइंड के नाम से जाना जाता है, यानी मानव जाति का पालना, इस विशेष नाम से इसे पुकारा जाता है। और तकरीबन सैंतालीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र में फैले इस, इस पूरे क्षेत्र को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया है। इस पूरे क्षेत्र की विशेषता ये है कि इस पूरे क्षेत्र में चूना पत्थर की कुछ गुफाएं मौजूद हैं, गुफाओं की एक जटिल प्रणाली मौजूद है और इस पूरे क्षेत्र में बड़ी संख्या में होमोनिन जीवाश्म भी मौजूद हैं और इसी लिहाज से इस पूरे ये पूरा क्षेत्र काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। जैसा कि हमने बात की कि इस क्षेत्र में गुफाओं की एक जटिल प्रणाली मौजूद है और इन्हीं गुफाओं की प्रणाली में से एक गुफा है स्टेर्क फॉन्टेन गुफा। इस गुफा की विशेषता ये है कि इस गुफा में दुनिया में जहां भी एस्ट्रोलोपिथिकस के जीवाश्म मौजूद हैं, उन जीवाश्मों में सबसे ज़्यादा जीवाश्म इसी गुफा में मौजूद हैं और इसी लिहाज से एस्ट्रोलोपिथिकस के अध्ययन के लिहाज से ये गुफा काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है और लगातार शोधकर्ताओं द्वारा इस पूरे क्षेत्र पर अध्ययन किया जाता रहा है नई नई तकनीकों के माध्यम से। और इसी तरह के हालिया अध्ययन में हमें नए निष्कर्ष देखने को मिले, नई खोज देखने को मिली, जैसा कि जिस पर हमने अभी बात भी की। ये तो ही इस गुफा के बारे में अब बात कर लेते हैं एस्ट्रोलोपिथिकस कौन थे। तो इसका शाब्दिक अर्थ पर बात करें तो शाब्दिक अर्थ होगा इसका दक्षिणी मानव, यानी वो लोग जो दक्षिण से थे, खासतौर पर अफ्रीका के दक्षिणी क्षेत्र से। ये जो एस्ट्रोलोपिथिकस हैं उन्हें अब विलुप्त हो चुके प्रारंभिक मनुष्यों का एक समूह माना जा सकता है जो आधुनिक मनुष्यों के पूर्वजों से निकटता से संबंधित थे, यानी इनमें ऐसी कई विशेषताएं मौजूद थी जो आधुनिक मनुष्य के पूर्वजों में मौजूद थी। इसके अलावा इनकी अवधि की बात करें, ये किस समय तक मौजूद थे पृथ्वी पर, तो ये लगभग 4.4 से 1.4 मिलियन वर्ष के आसपास इस पूरी पृथ्वी पर मौजूद थे। इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमारे अपने जीनस यानी होमो की तुलना में इनकी अवधि ज़्यादा लंबी थी और ये ज़्यादा लंबी अवधि तक पृथ्वी पर मौजूद रहे थे। इसके अलावा इस पूरी इस पूरी प्रजाति के जीवाश्म हमें मुख्य तौर पर पूर्वी, उत्तरी, मध्य और दक्षिण अफ्रीका के स्थलों में देखने को मिलते हैं। और एस्ट्रोलोपिथिकस का जो पहला जीवाश्म हमें देखने को मिला था वो साल 1925 में रेमंड डार्टे नामक एक एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट द्वारा खोजा गया था। और इस खोज के लिहाज से इस 1925 में जो खोज हुई थी, इस खोज से ये स्पष्ट हो गया था कि मानव विकास की शुरुआत असल में अफ्रीका में हुई थी। यानी जब जो मानव हिस्ट्री है, जो human हिस्ट्री है, human evolution की हिस्ट्री है, वो मुख्य तौर पर अफ्रीका से शुरू हुई थी। जबकि इससे पहले ये माना जाता था कि मानव इतिहास की शुरुआत अफ्रीका से नहीं बल्कि एशिया और यूरोप से हुई थी। इस तरह से 1925 की इस खोज के बाद ये स्पष्ट हो गया कि मानव इतिहास असल में अफ्रीका से शुरू हुआ था। ये तो हुई एस्ट्रोलोपिथिकस की बात। अब बात कर लेते हैं मानव विकास की प्रक्रिया की। संक्षिप्त तौर पर मानव विकास की प्रक्रिया को समझ लेते हैं। तो मानव विकास की प्रक्रिया को समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर evolution क्या होता है, विकास क्या होता है। तो evolution को हम सरल जीव के जटिल जीव में बदलने की प्रक्रिया के रूप में, परिवर्तन के रूप में देख सकते हैं। यानी जब कोई एक बहुत ही नॉर्मल सा सेल, नॉर्मल सा जीव, सिंगल ऑर्गेनिज्म एक बहुत ही जटिल ऑर्गेनिज्म में बदल जाता है, जटिल लिविंग ऑर्गेनिज्म में बदल जाता है, तो इसी प्रक्रिया को हम evolution की प्रक्रिया कहते हैं, विकास की प्रक्रिया कहते हैं। और इस पूरी प्रक्रिया को लेकर कई वैज्ञानिकों द्वारा, कई शोधकर्ताओं द्वारा नए नए तथ्य दिए गए हैं, नई नई धारणाएं दी गई हैं, नए नए थ्योरीज दी गई हैं। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण थ्योरी है charles darwin द्वारा दी गई थ्योरी। इस थ्योरी के मुताबिक विकास यानी evolution प्राकृतिक चयन यानी natural selection नामक प्रक्रिया पर निर्भर होता है। इस पूरी प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप जीवों की प्रजनन क्षमता में वृद्धि होती है और वे अपने आसपास की परिस्थितियों के अनुकूल हो जाते हैं। यानी यानी जीव इस पूरी प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप, natural selection के परिणाम स्वरूप अपने आसपास के वातावरण में ढल जाते हैं। इस तरह से जीव यानी स्पीशीज समय के साथ कुछ बदलावों के चलते, कुछ बदलावों के परिणाम स्वरूप विकसित होते हैं, उनमें कुछ बदलाव होते हैं और वो एक नया रूप ले लेते हैं।
ऐसा हमें charles darwin ने बताया था अपनी थ्योरी में। लेकिन ये तो हुई मानव इतिहास में evolution का क्या मतलब होता है। पर यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर मानव इतिहास की शुरुआत को देखा कहाँ से जाए, कहाँ से माना जाए कि इसे माना, यहाँ से मानव इतिहास की शुरुआत हुई है। क्या वहाँ से मानव इतिहास की शुरुआत मानी जाए जब एक सिंगल सेल का जन्म हुआ था, या वहाँ से मानव इतिहास शुरू किया जाए जब homo sapiens ने जन्म लिया था? तो ये एक बहुत ही जटिल प्रश्न है। मानव इतिहास की शुरुआत को असल में चिन्हित करना एक बहुत ही मुश्किल प्रश्न माना जाता है। हम अपने अपने इस आज के अध्ययन के लिहाज से मानव इतिहास की शुरुआत को तब से मानेंगे जब पृथ्वी पर एशिया और अफ्रीका में प्राइमेट्स का जन्म हुआ था, प्राइमेट्स का उदय हुआ था। और ये इतिहास की शुरुआत होती है इस तरह से तकरीबन 36 मिलियन वर्ष पहले। कौन थे प्राइमेट्स? तो प्राइमेट्स स्तनधारियों की एक श्रेणी है, मैमल्स की एक श्रेणी होती है। इस श्रेणी के तहत हम मौजूदा समय में बंदरों, वानरों और इंसानों को शामिल कर सकते हैं। प्राइमेट्स की सबसे प्रमुख विशेषता ये होती है कि इनके शरीर पर बाल होते हैं, इनकी लंबी गर्भधारण अवधि होती है, यानी इनका जेस्टेशन पीरियड काफ़ी लंबा होता है। इसके अलावा इन इन इस तरह के जीवों में अलग अलग तरह के दांत होते हैं और इनकी सबसे बड़ी और सबसे प्रमुख विशेषता ये होती है कि इनके इनके पास अपने शरीर के तापमान को स्थिर बनाए रखने की क्षमता मौजूद होती है। ये अपने शरीर के तापमान को, टेम्परेचर को कांस्टेंट बनाए रख सकते हैं। ये तो हुई प्राइमेट्स की बात। इसके बाद तकरीबन 24 मिलियन वर्ष पूर्व, 24 मिलियन वर्ष के आसपास प्राइमेट्स का एक उपसमूह विकसित हुआ और इस उपसमूह को होमिनॉइड्स के नाम से जाना गया। होमिनॉइड्स में मुख्य तौर पर वानर यानी एप्स शामिल होते हैं। इस पूरी प्रक्रिया के बाद तकरीबन 5.6 मिलियन वर्ष पहले होमिनॉइड्स में भी एक, एक, एक समूह विकसित हुआ, होमिनॉइड्स का भी विकास हुआ और इस नए विकसित समूह को जाना गया होमिनीड के नाम से। इस होमिनीड का इस होमिनीड और होमिनॉइड में काफ़ी विशेषताएं, काफ़ी समानताएं मौजूद थीं, क्योंकि होमिनीड होमिनॉइड से ही विकसित हुआ था, लेकिन दोनों में कई अंतर भी मौजूद थे, कई डिफरेंस भी मौजूद थे। क्या थे अंतर? उन अंतरों की बात करें तो होमिनॉइड का मस्तिष्क होमिनीड की तुलना में छोटा होता है, यानी होमिनीड होमिनॉइड का जो मस्तिष्क होता है, जो ऊपरी हिस्सा होता है दिमाग का, वो काफ़ी छोटा होता है, जबकि होमिनीड की होमिनीड का जो मस्तिष्क होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। तो इसे हम अपनी मानसिक क्षमता के रूप में देख सकते हैं, होमिनीड की मानसिक क्षमता के रूप में देख सकते हैं, यानी इनके पास ज़्यादा मानसिक क्षमता मौजूद थी होमिनॉइड्स के तुलना में। इसके अलावा होमिनॉइड चार पैरों पर चलते थे, जबकि होमिनीड सीधे खड़े होकर केवल दो पैरों पर चल सकते थे, यानी एक नया एक नई विशेषता हमें इनमें देखने को मिली। इसके अलावा जो होमिनीड थे उनके पास विशेष किस्म के हाथ मौजूद थे। तुलनात्मक रूप से जो होमिनीड थे उनके पास इतने बेहतर हाथ मौजूद नहीं थे, उनके पास ग्रिप नहीं थी, जबकि होमिनीड के पास एक विशेष तरह के हाथ मौजूद थे और इन हाथों के माध्यम से वो औजार बना सकते थे।
तो ये तो हुई होमिनीड के बाद। अब ये माना जाता है कि होमिनीड का जो उद्भव हुआ, जो विकास हुआ, वो अफ्रीका से हुआ था। इसके लिए हमें दो साक्ष्य दिए जाते हैं, हमारे सामने दो साक्ष्य, दो तथ्य जो है प्रस्तुत किए जाते हैं। पहला साक्ष्य ये है कि अफ्रीकी वानरों यानी अफ्रीका में जो एप्स मौजूद हैं उनकी विशेषताएं काफ़ी हद तक होमिनीड से मिलती जुलती हैं, यानी उनमें जो विशेषताएं मौजूद हैं वही विशेषताएं कुछ हद तक होमिनीड्स में भी मौजूद हैं। इसके अलावा जो सबसे प्राचीनतम होमिनीड जीवाश्म मिलता है वो भी हमें अफ्रीका से ही मिलता है। तो इसी आधार पर ये कहा जा सकता है कि जो होमिनीड का उद्भव हुआ, होमिनीड का जो विकास हुआ, वो अफ्रीका से ही हुआ। हालांकि ये एक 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 विवाद का विषय है कि ये दक्षिण अफ्रीका से हुआ या फिर ईस्ट अफ्रीका से हुआ, पूर्वी अफ्रीका से हुआ, जिसको लेकर हमें हमने पहले भी बात की। इसके अलावा होमिनीड को भी आगे कई शाखाओं में विभाजित किया जा सकता है, कई ब्रांचेस में बांटा जा सकता है, लगभग 20 ब्रांचेस में हम इन्हें बांट सकते हैं। और इनमें से दो प्रमुख जो ब्रांचेस हैं वो हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो। ऑस्ट्रेलोपिथेकस को लेकर हम पहले ही बात कर चुके हैं, पर हमारे मौजूदा जो मौजूदा समय है उसके लिहाज से होमो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि जो मौजूदा मानव प्रजाति है, मानव जाति है, उसका विकास होमो से ही हुआ था। होमो को उनकी विशेषताओं के आधार पर कई प्रजातियों में विभाजित किया जा सकता है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर कई प्रजातियों में बांटा जा सकता है। जैसे इसमें से पहली है होमो हैबिलिस, जो कि औजार बनाने में सक्षम थे। इसके बाद विकास हुआ और हमारे सामने आते हैं homo erectus. homo erectus सीधे खड़े होकर पैरों के बल चलने वाले, पैरों के बल चलने में सक्षम थे। इसके बाद और ज़्यादा विकास हुआ और हमारे सामने आते हैं homo sapiens. homo sapiens प्रज्ञा यानी इंटेलिजेंट थे और चिंतनशील मनुष्य थे, यानी वो विचार कर सकते थे। और homo sapiens इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है कि जो मौजूदा समय में पृथ्वी पर जो भी मनुष्य मौजूद हैं वो सभी homo sapiens प्रजाति से ही संबंधित हैं। तो ये तो हुई मानव विकास की प्रक्रिया के एक संक्षिप्त परिचय। अब अंत में एक प्रश्न पर बात कर लेते हैं। प्रश्न प्रीलिम्स का है और आप इस पूरी वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर कमेंट बॉक्स में इस पूरे प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। प्रश्न है कि होमिनॉइड और होमिनीड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है, होमिनॉइड का मस्तिष्क होमिनीड की तुलना में छोटा होता है। हमारा दूसरा कथन है कि होमिनॉइड दो पैरों पर चलते थे जबकि होमिनीड चार पैरों पर चलते थे। आपको बताना है कि इन दोनों कथनों में से, इन दोनों इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट सही है। हमारे ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। आप इस वीडियो, इस पूरे प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन भी बिंदुओं की चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।